सर Capital Gain Capital Gain में सबसे पहले हमने Capital Gain कब निकलेगा जब सर ऐसेट्स बेच दोगे और जब ऐसेट्स बेच होगे तो यानि उसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं Transfer Transfer का मतलब है जब आप किसी को बेच देते हो लेकिन इसमें समझने वाली बात है कि कब आप Transfer Transaction Regard as a Transfer होगा और कब नहीं होगा कब आप Transfer मान लीजिएगा और कब नहीं मानिएगा पहले भी डिसकस कर चुके मैं में उन पॉइंट पे बात करूँआ एक तो Distribution of Assets Gift दे दोगे तो भी Transfer नहीं माना जाएगा और Amalgamation वगेरा की कुछ पॉइंट्स थे तो सबसे पहले हमने Transfer की बात करी थे कि कब Transfer माना जाएगा और कब नहीं माना जाएगा सर अगली बात करते है Nature of Capital Assets काफी सारे बच्चे इसमें भी थोड़ा सा Confuse हुए सर Nature of Capital Assets क्या है जिसको मैंने Type of Capital Assets से बताया था तो Capital Assets दो तरीके का होगा Long Term और Short Term आपका Short Term में मैंने बताया जो 12 महिने हो 24 महिने हो 36 महिने हो और इससे जितने जादा होंगे वो चला जाएगा Long Term में तो सर 12 महिने में कुछ कैटेगरी है 24 महिने और 36 महिने सर 12 महिने में क्या था Shares वगेरा है कुछ Bond है 24 महिने में Non-Listed Share Building और Mutual Fund वगेरा जो बाकी बच जाते हैं Jewelry वगेरा चला जाता है Long Term में इसके बाद हमने देखा था Mode इसमें काफी बच्चे पूछ रहे हैं सर यह आपने समझाया मैंने Land खरीदा 5 लाग का और बेच दिया मैंने Sold कर दिया सर 20 लाग का Simple सी बात है तो Sale Consideration में कितना लोगे 20 लाग Expense Transfer 0 है तो यह आ गया 20 लाग Cost of Acquisition सीधा ले लोगे 5 लाग Improvement है नहीं तो 15 लाग रुपए Short Term Capital Gain आ गया सिर्फ 54B और 54D यहां पर Allowed होता है तो 54B, 54D यहां से Minus कर देंगे अगर नहीं है तो नहीं करेंगे हम तो यह हमारा आ गया तो यह Low हो गया Mode तो काफी बच्चे परिशान होते हैं सर यह तो आपने कराए नहीं क्योंकि इसका सवाल भी नहीं आता तो पांच लाक इंटू में 317 याद आ रहा होगा आपको डिवाइड वाई 100 कुछ इस तरीके से तो यही Computation Mode है इसमें Note में ध्यान देने वाली बात कैसर कुछ Assets पर Indexation नहीं होगा और हमीशा Short Trum आना जाएगा Depreciable Assets Depreciable Assets बहुत बड़ा एक Challenge है पहला Class ही में इसी से स्टार्ट करने वाले हैं Listed Share इसका भी Indexation नहीं होगा सर In Case of Cost of Improvement वही बाते बताई गई अगर Previous Owner का है तो Previous Owner का ले रहा है और 1-4 से पहले लोगे तो नहीं लोगे और Shares को बेचा जाएगा तो अब आता है हमने ये भी देखा था याद है के सर इसके अंदर Goodwill के लिए Cost of Equation Nill भी हो सकता है और Market Value अगर खरीदा है तो इसके बाद Shares में था Bonus Shares पहले में हम लेंगे बाद वाले में हम Zero लेंगे Renouncey, Renouncer, Right Issue और फिर Other हमने Shares की भी बात करा था किसमें क्या Indexation लगेगा किसमें नहीं लगेगा तो ये सारा Point हमने Cover किया था पहले Sir, 45 के कुछ Special Cases जैसे Lost by Fire, जैसे Stock Transfer, जैसे Amalgamation Partnership और ये सारी चीजे करीगा हाला कि DU कहता है DU का कहना है कि ये Special Case है और ये हम आप से Exam में नहीं पूछेंगे DU ने Clearly Mention किया हुआ है जो Content DU लेगा मैं Last में करूँगा मेरा Motive अभी मैं सब कुछ बता दूँ उसके बाद मैं बता दूँगा कि आपका Focus exam टाइम पे आएगा ना exam से 10 दिन पहले तब मैं जाके बता हूँगा Sir, ये ये चीजे आपको DU पूछेगा तो ये वाला Point हाला कि बोला हूँगा हम नहीं पूछेंगा बाई तुम्हें पढ़ना है पढ़िये नहीं पढ़ना है मत पढ़िये लेकिन मैंने फिर भी आपको ये बता दिया जितना भी Point था Sir, इसी का आगे का Part था ये आप पढ़िएगा जरूर आगे आता है Text Treatment Advanced for Feature शायद जहां तक मुझे याद है हमने किया था ये या नहीं किया था किया था तो मैंने बोला था चार्ट में मिल जाएगा All2 इसको अलग कर देते हैं इसको अलग समझेंगे अलग समझेंगे अलग समझेंगे अलग समझेंगे सर एक एक कर देख लेते हैं Last Class में किया है है Advanced for Feature अलग सर Advanced for Feature में क्या करा था Last Class में एक बीच में Question आया था उस question पर हमने advance for feature देखा था advance for feature में क्या था sir 2014 की मैंने बात करी थी जिन बच्चों ने noting किया है fine, जिन्होंने noting नहीं किया 10 year के अंदर है आपके कहता है कि tax treatment अगर for feature किया आपने 14 2014 से पहले 14 2014 से पहले तो amount to for feature always reduce from cost of acquisition before doing indexation यही तो बताये था मैंने कि indexation करने से पहले आप उसमें से minus करिए और फिर indexation करिए 14 से पहले है तो और कहता है if advance for feature by the current honor only then will be reduced from cost of acquisition if forfeited by the previous honor then it will be reduced from cost of will not be reduced from cost of अगर आपका previous honor ने किया है previous honor समझ रहे हैं उन्हें क्या होते है जैसे पिता जी ने अपने बेटे के नाम घर कर दिया बेचेगा तो बेटा ही calculation करेगा लेकिन पिता जी previous honor है तो अगर previous honor ने कोई forfeiture किया तो भाई उसको allowed नहीं करेंगे बहुत छोटी सी बारिक सा point है लेकिन समझने वाली चीज जाई है कि अगर पिता जी ने forfeiture किये हो और उसने house transfer कर दिया तो फिर वो cost of acquisition में से minus बाद वाला हो जाएगा ये वाला point में discuss करना रहे गया था तो आज कर लिया अगर after होगा तो sir the amount of forfeiture will be regard income from other source and it will be taxable in the year forfeiture जिस साल forfeiture होगा उसी साल taxable हो जाएगा ना कि wait करो गया government ने ऐसा rule पता है क्यों बनाया आपने forfeiture पता है कब किया forfeiture किया 1900 मान लेते हैं forfeiture आपने कर लिया 2000 में घर बेचते हो 2020 में तो सरकार की income जो 2000 में हो जानी चाहिए थी वो कब हो रही जाके 2000 तो 20 साल में सरकार का नुक्सान हो गया तो government ने कहा भई इसको ना एक काम करते हैं other source में डालते हैं जिस साल forfeiture करा आपने घर बेचा या नहीं बेचा मतलब नहीं है forfeiture किया इसके उपर तो other source में जाके आप क्या करो tax दे दो तो सरकार को instant text मिलने लगया इसलिए इन्होंने ये provision follow किया तो सर ये जो था हमारा ये था हमारा advance forfeiture का एक बहुत important section आपके सामने है हाला कि question आता तो फिर कर लेते हैं लेकिन हम पहले कर लेते हैं हाँ मैं question समझाओंगा नहीं question करेंगे सीधा अभी देखते हैं stamp duty valuation value capital gain on real estate transaction real estate मतलब सर ये सिर्फ लगता है हमारा land and building पे normally होता क्या है tax की चोरी बहुत ज़्यादा होने लग गए tax की चोरी का मतलब capital gain में खास करके अब मैं simple सी बात कहता हूँ एक घर है और इस वेक्ती ने इस घर को खरीदा था पांच लाग का मान लेते हैं कि राम है इसने खरीदा था और अपने आपको ही समझ लो आपने खरीदा था पांच लाग का और आप इस घर को बेच रहो एक करोड का मैं मान लेता हूँ indexation indexation लगा के 10 लाग हो गया आपको बाकी 90 लाग पर टेक्स दिनना चाहिए न और नब्बे लाग पर कितना टेक्स होगा तो आप खुद इमानदारी से सोचो, आप खुद बताओ, मैं कहता हूँ कि आपको टेक्स नहीं देना, कम देना चाहते हो, आप खुद भी तो कम देना चाहरे हो, इसके लिए क्या करोगे, अब सर इसके उपर टेक्स आपका पता है कब लगेगा, जब आप ये सीधा एक करोड रुपे कहां ले लोगे, सरकार को तभी तो पता चलेगा, कि एक करोड कहां ले लोगे आप, बैंक में, तब गौवर्मेंट आएगा भई, तुम्हारे पास एक करोड कहां से आए, इसके उपर टेक्स वगेरा तो, मगर आपने क्या करा, दस लाख रुपे ले लिया यान आपने सर дस लाख रुपे ले लिया कहां पे, बैंक में, तो सरकार को पता क्या चला, यह मकान कितने कभी खा, और जब लाख रुपे तो सरकार यहां पे पकड़ने में नाकामियांब हो गई, क्योंकि क्याश ट्रांजेक्शन का कैसे, आपस में बायर और स्यलर ने आ और हमारे लिए भी फाइदा तुम से सरकार पूछेगी नहीं कि 10 लाख लाए कहां से और हमसे पूछेगी नहीं किस तरीके से था तो बोला गया कि इस तरीके साफस में बात चित करके उन्होंने एक बात पे सहमती बना ली गौर्मेंट ने बोला बहिए यह मकान तो कितने का बेचा है उसके बाद बोला कि उससे पूछा बाहर से तुमने खरीदा दसका है यह दोनों आपस में हो गए और जो 90 लाख रुपए उसको अपने घर में नहीं कहीं और रख दिया उसने पैसे हो सकता पॉसिलिटी तो सरकार का यहां नुकसान देखो अब देखा जाए तो 10 लाख रुपए का बेचा इंडेक्सेशन लगा के भी 10 लाख आ गया तो टेक्सिबल इंकम अब 18 लाख रुपए सरकार का खा गये जो सरकार के हिस्से का पैसा था 18 लाख रुपए वो आपने एक रुपए भी टेक्स तो सरकार को यहां पर एक कदम उठाना पड़ेगा गौर्मेंट को एक स्टेप तो लेना ही पड़ेगा यहां पर नहीं लेगा तो हमेशा यह चलता ही रहेगा लाइफ लॉंग तक और ए एक हपते का वेटिंग पीरेट सार इतनी लंबी लाइन है वहां पर गौर्वर्मेंट ने बोला के सिसी भाई हम समझ गये तुम्हारी चला की कि कि तुमने और जो बायर है आपस में बातचित करके आपस में एक समझोधा मत बना लिया हमें पागल बना रहे हूं हम इस प्र आपने तय कर लिया ठीक है और हम भी तय करेंगे यानि हम एक ऐसा ओफिसर अपोइंट करेंगे जिसे बोलेंगे जो की बहुत जादा इस फिल्ड के अंदर एक्सपोर्ट है मतलब प्रॉपर्टी वगरे को जल्दी से वह आकलन कर लेता है जो कि बिल्कुल एक्सपर्ट है ह हर एरिय का अपना एक सरकल रेट चलता है तो कभी प्रॉपर्टी अर्पने देखा होगा तो घर पे देखना प्रॉपर्टी के पेपर परourceल रेट के अकॉर्डिंग भोता है और वह गौर्णमेन्त करके है तो जो होता है ना वह स्टैंब ड्यूटी वेल्यूवर होता है स् स्टैंप ड्यूटी का मतलब है प्रॉपर्टी का रेट क्योंकि आपको जितने का प्रॉपर्टी खरीदोगे उसके उपर यह इंकम टेक्स बीस परसेंट जाएगा ही है इसके अलावा आपको स्टैंप ड्यूटी भी पेड करना पड़ता है पाँच परसेंट रेजिस्ट्रेशन करवाने के पीमेल के केस में एक परसेंट का रेलेक्सेशन होता है तो स्टैंप ड्यूटी वैल्यूएर बताता है कि आपका सर्कल रेट से इतना होगा उन्होंने कहा कि भाई तुम इसको आप पाँच दस लाग का आप बोल रहे हैं दसका बेचा आप बोल लाग का दिया है आपने 5 रुपए का दिया है हमें निमत लपसर हमारे officer ने बोल दिया 90 का आपने खरीदा था 5 का आपका valuation करके याने indexation करके 10 हुआ वो 90 का रहा है total 80 होगे 80 पर 16 लाग रुपए tax निकालो तो अब जब ये government ये नियम लेके आई पहले नहीं था तो जब ये government नियम लेके आई तो क्या अब ये cash में ज्यादा पैसा लेके कर लेगा कुछ अब ये पूरा का पूरा ही cash में ले ले तब भी कुछ नहीं कर सकता क्योंकि जैसे ही property register होगा किसी और के नाम पर फटाफट government को अगर डाउट हुआ तो government क्या करेगा अपना valuer बुलाएगा और उससे valuation कराके और अपने हिसाब से वह क्या करेगा tax को वसूल लेगा लेकिन यहां पर dispute आ गया valuer थोड़ा बहुत ऊपर नीचे बता भीता मैंने बोला तो गौर्मेंट ने बोला भीया SSC तुम ज़ादा टेंशन मत लो आप जितना rate बताओगे और valuer बताएगा तो 10% का एगर variation रहा नों में तो हम आपकी बात सच मानें गे जैसे मैं कह रहा हूँ कि एक लाग का प्रॉपर्टी बेचा या एक करोड का प्रॉपर्टी बेचा और जो government अधिकारी है वो कह रहा है एक लाग दस अजार का प्रॉपर्टी बेचा मतलब 10% का variation बता रहे हैं मेरी बात में और सरकार की बात में कितने पर्संट का फरक आ रहा है तो सरकार बोलता है इतना ज़्यादा हम इस्टिक नहीं होंगे दस परसंट पांच परसंट उपर नीचे चलता है हम आपकी बात को ऊपर रखते हैं आपकी प्रोपर्टी एक लाग की बात खता है लेकिन स्टेंप ड्यूटी वेल्यूर बोलत मानेंगे अपनी बात मानेंगे वेल्यूर का और वही डिसाइड करेगा कि प्रोपर्टी कितने का था और इसी पर टेक्स देना पड़ेगा अब हम आपकी बात कोई भी नहीं मानेंगे तो बड़ी चोटी सी बात यह है तो यह भी ठीक था प्रोविजन पहले पांच स्ट्री से इसडिवी भी बोलता है कि 10,000,000 का है और आपने बोलाए सर से जो है दो है वह 11,000,000 का है यानि जो गवर्मन्ट का फाइदा किसमें है तो बोलता है अगर आपका asset sold करते हो more than stamp duty value यानि SDV से ज़्यादा तो sale consideration आपका actual sale value माना जाएगा यह बास समझ में आई आपको लेकिन problem कब आया जब उससे कम में बेचा जाएगा कहता है in case stamp duty valuation exceed 10% sale consideration stamp duty will be taken यानि SDV बोलता है sir 11 lakh है मैंने बोला sir sales sales 9 lakh है तो बीच का difference percentage कैसे निकालोगे एक ये भी challenge है difference कैसे निकालते है इन दोनों का difference कितना है 2 lakh 9 lakh 11 lakh कितना है अब इसके base year मान लोगे अपना जो sale है न वो मानोगे sale क्या है into में 100 करिए ये percentage कितना changes है ये निकलेगा delta लिख देता हूँ तो बताइए क्या change आ रहे है हापे मेरे पास तो calculator ही नहीं रहते है हापे sir video lag हो रही है अच्छा video lag हो रही है refresh मारते है बताइए क्या change आए percentage मेरे साब से 10 से तो काफी ज़्यादा आएगा कितने percent आया तर 22% का changes आ गया यानि आपकी बात में और सरकार की बात में 22% का फरक आ गया है कहता है क्या in case of stamp duty value यानि SDV exceed हो जाए 110% 110 को छोड़िए 10% से ज़्यादा exceed हो जाए then sale consideration क्या मानोगे stamp duty value as a consideration यानि अब आपको किस पर मानना पड़ेगा इसके उपर यह आपका irrelevant आप जूट बोल रहे हैं समझ मैं ही बात आपको अगर आपने सरकार के stamp duty valuation से ज़्यादा बोल दिया तब समस्या नहीं सरकार बोल दिया कोई बात नहीं चल लेगा लेकिन अगर कम बोल दिया तो कम में भी चलेगा लेकिन 10% के अंदर अंदर और 10% से जैसे exceed करोगे तब बात नहीं बनेगी चलो एक और एक्जामपल ले लेता हूँ SDB बोलता है सर आपकी property की value 10 लाग और आपने बोला सर हमारे property की value 9 लाग या फिर मैं इसको change कर देता हूँ आपने बोला 10 लाग और उसने बोला 11 लाग 11 या थोड़ा और कम कर देता हूँ आपने बोला सर 10 लाग और stem duty valuation बोलता है सर नहीं 10 सर 10 लाग नहीं 10 लाग 50 अजार अब दोनों की बातों में कितने percent का फरक है 5 परसेंट का या नहीं 10 तो नहीं किया तो आपको 5-10 परसेंट जूट बोलना loud है simple सी बात को उससे उपर नहीं बोल सकते 5 परसेंट का फरक है तो गौवर्मेंट क्या कहेगी हम आपकी value को मालने के अब ऐसा करने के बाद क्या पता वाक के आपने अपने दोस्त को सस्ते में दिया है reality भी हो सकती है ना आपका दोस्त था भाई मैं तरको 5 लाक में 10 का लिया था ठीक है भाई 13 से क्या कमाना जितने का लिया था उतने का लिया लिया और यह सच्चा ही है अब गौवर्मेंट यहां पर आ जाता है नहीं भाई नहीं हम तो अपने duty बोलेंगा भाई जब मेरे पास पैसा आएगा आपके पास 10 लाक ही आया है और आप 18 लाक रुपे capital gain मांग रहे हो तो ऐसा थोड़ी हो जाएगा हमारी property हम decide करेंगे कितने का बेचेंगे आप तब decide करिये जब हम आपसे जूट बोल रहे हैं आपके साथ fraud कर रहे हैं लेकिन income tax वाले नहीं मानेंगे बाद को वो लेका नहीं भाई ऐसे नहीं चलेगा फिर हम क्या करतेंगे इसके against case जाएंगे court तो जाना ही पड़ेगा इसके बाद कहता है if SSC not satisfy request AO refer the case valuation officer अगर SSC बोलता है बहिया income tax वालो तुमने जो यह बताया यह हम नहीं मानेंगे हम उपर application देते हैं तो हम क्या करते हैं AO क्या होता है आपका assessing officer होता है ठीक है income tax के अंदर post होता है STO होता है STO कहते हैं AO होता है और अलग-अलग commissioner होता है deputy commissioner अलग-अलग होता है तो sir वो उनको हम application देंगे एक चिठ्ठी लिखेंगे कि sir हमारी बातों को सुनवाई किया जाए अब उन्होंने क्या करा एक और valuation officer बिठा दिया अब देखो तीन बाते होगे एक मैं एक SDV STEM duty valuation और एक और valuation officer आचुका है अब क्या होगा sale consideration क्या मानेंगे हाला कि ये आपके exam से इतना point नहीं है लेकिन ये वाला तो मान के चलो इस बार exam में आएगा है ये वाला point कहता है actual sale consideration और SDV AB point हो गया higher of AB यानि मान लो मैं raise कर देता हूँ मान लो आपका actual sale से 5 लाग SDV बोल रहा है 6 लाग तो आपको C point में पता है क्या लेना है higher इन दोनों में से क्या आएगा अब value एक आप जो जो valuation होगा calculate कौन करेगा valuation officer आपने जिसको request किया इसका करिए उन्होंने कहा sir ये होगा 4 लाग उन्होंने कहा क्या sir ये होगा 4 लाग तो कहता है value calculate by the valuation officer sale consideration lower of अब इन दोनों में से जो lower होगा यानि आपका sale माना जाएगा तो जब उनके पास फैसला जाएगा तो कुछ इस तरीके से वो minus plus करके चलेगा कब जब आप appeal करोगे अगर आपने appeal नहीं किया तब तो भाईया आपको जो tax है उस पर देना पड़ेगा तो काफी important है stamp duty valuation आप अभी ये दोनों point आपको समझ में आना चाहिए अगर ये दोनों point आपको समझ में आगे आना तो फिर हम आगे question भी इसके उपर देखेंगे जो last year exam में आया था भी तो मैं उसको देखूंगा भी बताएए यहां तक clear है बड़ी basic basic से point है सर इसके बाद last year forfeature वाला भी हो गया और कुछ हमारे slum sale वगएरा कुछ section है तो मैं दिखा दूँगा आपको कि do ने क्या बोला है कि include है क्या बोला है exclude है वो हम बाद में चर्चा करें यहां तक clear होगे तो एक सवाल हम इस पर ले लेते हैं ये वाला जो exam में आया था 2000 हाला कि COVID के time आया था और मैं हर बार कहता हूँ कि COVID के time वाले को question को consider मत करिएगा मतलब paper के pattern को consider मत करिएगा sir sdb repeat अभी कर रहे हैं question सब repeat हो जाएगा मेरा कहना है sir paper के pattern को follow मत करिएगा लेकिन question तो था sir तो question आप देख लें तो मैं कहूँगा better होगा sir question आया हुआ है कहां गया कहां गया यह तो HP है solution किया था इसका यह होगा 2000 2021 20 का paper में है 20 के paper में भी आया हुआ है इसका दूस जाही है जो हएँ है कहां नहाएच है कि इसका प्या हुआ है र circa 125 300 ब堅चा कि आपक कर दो दो सेला समय है झाल झाल चलिए second part हम सिर्फ जो हमने अभी सीखा है हाला कि इसके दो part और है आपके सामने जितना कोशन है इसी का आंसर करने वाले हैं हर बच्चे को कोशन वीज्वल एक पर देखिए कोशन वीज्वल है अभी sdb रिपीट कर देंगे कोई बात नहीं कोशन क्लियर देख रहा है अपनी टैनियर के अंदर किताबों में ढूनने का फायदा है नहीं टाइम वेश्ट होगा तो फिलाल स्रिफ यहां देखेंगे आप चलिए कोशन पढ़ते हैं कहता है he had purchase a vacant land cost 60 लाग सर इसने एक खरीदारी किया है जो लिखना होता है उपर लिख लेते हैं कहता है एक इसने 60 लाग रुपे का purchase किया है मैं इधर लिखता भी जाता हूँ इन financial year 2003 रेजिस्ट्रेशन एक्सपेंस 10 परसेंट कहता है इस पर रेजिस्ट्रेशन खर्चा भी आया 10 परसेंट that is 6 लेक तो यानि यह property मेरा जो खरीदारी है वो 66 लेक का पड़ेगा यानि खरीदते टाइम पर जो मर्जी खर्चा करिया वो आपका purchase का हिस्सा माना जाएगा आगे कहता है he construct residential house building said 75 लाख रुपए और उसके उपर 75 लाख रुपए का खर्चा कर दिया चार पांच में यानि इंप्रूमेंट कॉस्ट ऑफ इंप्रूमेंट किया इसने 75 लेक का कब किया असर पांच छे में आगे कहता है he entered into agreement sale of said Mr. Vasu Mr. Vasu के साथ agreement का मतलब Mr. Vasu से कहता है कि हम बेच रहे हैं इन ऑगस 2021 में और हर सु जो था उसने रिसीव किया 15 लाख रुपए एडवांस टोकन मनी अच्छा एक लाइन रहे हैं मतलब उनसे फिक्स हुआ कि आपको हम यह प्रॉपटी कितने का बेचने वाले हैं चार करोड यानि 400 लाख का बेचेंगे और डील भी डन हो गया डील डन हो गया उससे हमने एडवांस पैसा भी ले लिया 15 लाख कब डील डन हुआ यह दो हजार 21 यानि हमारी कोशिस थी कि 2021 के अंदर इसे सोल्ड कर दिया जाए कितने का सोल्ड कर दिया जाए 400 लाख का यानि 4 करोड आगे कहता है कुश्चन आगे कहता है कुश्चन अन दे डेट अफ एग्रीमेंट रिसीफ 15 लाख एडवांस हावेवर मिस्टर वासू नोट अरेंज दा मनी अन दे डेट और ये पैसे इंतजाम नहीं कर पाया हैंस एडवांस मनी पेड बाई हिम फॉर्पेटिट बाई मिस्टर हर्च ने फॉर्फेचर कर लिया यानि ये 400 लाख रुपे का डील में एडवांस जो मिला था इसे 15 लाख ये 15 लाख फॉर्फीचर हो गया अब सर फॉर्फीचर के दो ट्रीटमेंट होते हैं या तो आप उसे other source की हिससे को मानोगे या तो आप उसे किसका मान लोगे other source का हिससा मानोगे या फिर आप मानोगे cost of acquisition में से minus तो ये कैसे decide करोगे कि ये other source का हिस्सा है या फिर cost of acquisition में से minus होगा ये date के हिसाब से decide होगा 2014 से पहले है या 2014 के और हमारे सवाल में तो 2021 की कहानी है तो ये सारा का सारा पैसा अगर देखा जाए तो sir ये पैसा हमारा capital gain का है ही नहीं ये जाएगा other source समझे बात आप यानि जो इतनी सारी कहानी हमने पड़ी है ये सिर्फ आपको puzzle करने के लिए दिया जाएगा exam इसका कोई role नहीं है जो हमने अभी तक देखा है थोड़ा बहुत sir आगे क्या कहता है ये फिर से एक वेक्ति को पकड़ के लाया और agreement कर लिया राठी के साथ और बोलता भाईया तेर को तो अब हम 420 में बेचेंगे यानि new agreement कर दिया इसने 2022 में ही और बोला तेर को बेचेंगे 420 लाज़ दा सेल deed was executed registered on 15.2.2000 और 15.2.2022 में ओके पैसे भी आगे फोर दा एग्रीड consideration बट स्टैंप ड्यूटी वेलू लेखिन जो स्टैंप ड्यूटी वेल्यूएशर ओफिसर है और दा प्रॉपर्टी वास फिक्स उसने बोला भाईया इस प्रॉपर्टी में मुझे थोड़ा ड्यूट लग रहा है से ज़्यादा का वेरियेशन हुआ तो सरकार की बात सच मानी जाएगी और 10% से कम का वेल्यूएशन वेरियेशन हुआ तो हम 420 अपनी बात को सच मानेंगे आगे कहता है Mr.Hars ने पेड किया 1% ब्रोकरेज on sale consideration receive लेकिन सर किसी की भी बात माने sale consideration पे जो हमारा expense होगा सर बेचा तो 420 का है उसका 1% 420 का 1% कितना होगा 4.2 lakh है न 420 का 1% निकालेंगे तो 420 में से 4 होगा है 4.2 lakh हो ठीक है subsequent Mr.Hars made following investment एक investment पीछे रहे गया है मैंने दो यहाँ पे दिखा दिया है कहता है he acquire residential house at Delhi 60 लाग का और एक दुबई में खरीद रहा है तो बोला था भाया घर खरीदना है लेकिन अपनी मर्जी से नहीं इंडिया में खरीदना है यह ध्यान रखना बात को confuse करने के लिए क्या बोला दो घर खरीदा है लेकिन घर कहां खरीदा है यह भी जानना तो यह वाला जो इसने खरीदा है यह दुबई तो बोला भाया तो दुबई जाके रहे इसका कुछ नहीं बेनिफिट देंगे अब इंडिया में जो खरीदा उसका डिड़क्शन मिलेगा 54 के अंदर और कुछ इन्वेस्मेंट और क्या तो मुझे तो सबसे पहले जानने में मैं आपसे जानना चाहता हूं कि सेल कंसिडरेशन क्या लू मैं 420 लू या 450 आप बताईए फटाफट कमेंट में बताईए 420 या 450 420 कुछ बच्चे कह रहे हैं सर इस पॉइंट में डाउट है 420 और 450 हमें कैसे पता चले हम पहले वेरियेशन देखेंगे तो सर वेरियेशन कितने का हुआ और 30 लाग में जितने का हमने बेचा वो डिवाइड में रखेंगे तो कितने का 420 और इंटू में 100 करेंगे अगर यह 10% से अब आप गया तब तो सरकार की बात सच और 10% से बिलो रहा तो हमारी बात सच तो कितने परसेंट आ रहा है 7% आ रहा है, यानि 10% से उपर गया नहीं, तो सरकार की बात आप हो गई, जूट, अब किसकी बात मानी जाएगी, हमारी बात, और हमने कितने का बेचा था, 420, तो यहां पे कितना लेंगे हम, 420 ला, समझ में आया, कुछ बच्चे कह रहे थे, doubt है सर, SDV क्या कहना है नहीं कहन है, हाँ, 7.14 percentage है, ठीक है विशार, वो मैंने लिख दिया, approximately 7%, बिल्कुल सभी, सभी बच्चों ने बोला, 420, तो मैंने ये question आपको, और अभी examiner का ये main point बना हुआ है, ये question, examiner दे रहा है ऐसे question को, क्योंकि अभी ज़्यादा time नहीं हुआ, पहले 5% था, अभी कुछ दिन कि हम इस परकार के question दे, और फिर बच्चा इसके अंदर decide कर पा रहा है और नहीं कर पा रहा है, तो sir इसमें 10% वाला दिमाग में जिस बच्चे के होगा, वो कर पाएगा, net sale consideration, 4.415, आगे करते हैं less, cost of acquisition, तर इसने 60 का नहीं खरीदा, 317, अब खरीदा का अब था, 34, 34 का indexation देखिए, less कर देंगे, cost of improvement, sir 75 लाग का improvement कर दिया, कब किया sir 75 लाग का improvement, 5-6 का बताईए, एक सो, अब इसको बता दिजिए total करके, 1-9, 1-9, अरे, वैसे ही बता दो न, 66 को लेके बता हुआ, lack में बता हुआ, तो इतना थोड़ी आजाएगा, 1-9, 1-9, lack में बता दो मुझे, मैं क्योंकि उपर से lack में लेके चल रहा हूँ, बले point में आजाए, minus करके कर देंगे, आप, अरे, याँ, lack में बताना है, ये, ये, के क्यों आएगा, हाँ, तो चार सु, चार लाक बीस हजारी तो होगा, 1-9, 9, 9, 1, minus कर देजे, इसको, minus कर दे, देखो, online वाले बच्चों ने जवाब सबने दे दे, आप लोगों से minus नहीं हो रहा, कितने, यानि, बीस लाक नवासी हजार रुपए का capital गेन आ गया, अब इसने investment कितना किया सर, 60,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 अगर दिखता है तो आप यह समझा जितना हमने सीखा है उतना ही पार्ट कवर किया है चलिए और कुछ सवाल देख लेते हैं अब मैं एक चीज बता दू आप सभी बच्चों को जो कन्फ्यूज हो रहे थे Capital Gain के अंदर का कोई भी सवाल आप कर सकते हो जो आपके exam के point of view से है कोई भी सवाल जितने provision थे वो कर सकते हो अब जितने भी मैं कराऊंगा provision वो मैं कराऊंगा इस time पे नहीं extra time पे वो recorded lecture में डालता रहूँगा जिसको करना होगा extra वो बच्चा कर लेगा जिसको exam से related ही करना है वो exam से related कर लेगा तो वो उसके उपर depend करता है past year में जितने question आये थे last class में हमने देखा था वो सारे के सारे become program के question थे आज हम और भी कुछ question ट्राई करते हैं क्योंकि पहले हमने basic basic question कर लिए आज हम honors वाले question देख लेंगे कि exam में किस pattern पे question पूछा जाता है तो उसमें से एक question देखिए यहाँ पे question number 3 है पहले simple simple सारे question निप्टा लेते हैं आपके paper में आया हुआ है तो यानि अब इतने provision जिस बच्चे को याद है ना इसलिए मैं इस chapter को आसान कहूंगा क्योंकि आप में पूछा इतना जाता है लेकिन अगर आप पूछो के सर पूरा capital gain मुझे detail में समझना है तो तो फिर आसान नहीं है यह मैं फिर आसान नहीं कहूंगा क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे provision और भी हैं बहुत सारे rule और भी ल मैंने के बाद मैंने एक साल का वक्त मान लिया एक साल बाद payment दूँगा एक साल में तो फिर से दुबारा चेंज हो जाएगा valuation तो उस case में हम sale consideration क्या लेंगा है क्योंकि जब token money दिया होगा तब agreement execute हो गया होगा कि 15 लाक रुपे का मकान है सर 5 लाक रुपे पकड़ी अगले साल दे देंगा 10 लाक लेकिन अगले साल उस property की value कुछ और हो गई होगी तो ऐसे कुछ special cases है उसमें क्या provision लगता है हाला कि du मना करता है कि हम ऐसे typical cases आप से exam में नहीं पूछेंगे लेकिन learning के लिए जो बच्चा होगा उसके लिए मैं यह video बना के हर एक section पर डाल दूँगा और उसके उपर मैं एक folder बना दूँगा कि यह extra classes है not related to your examination तो जिस बच्चे को देखना होगा बहिया देख ले ना जिसको नहीं देखना होगा कोई बात नहीं अब exam के question देख लेते हैं 2009 में आया हुआ format पहले बना ले कहता है Mr. X जो है date of birth दे दिया भई date of birth का क्या करेंगे तेरा property का date चाहिए हमें तो कोई काम है इसके date of birth का कभी कभी पढ़ सकता है अगर text liability पूछ ले उमर 60 साल से उपर है कम है तब पढ़ता है काम में कहता है purchase one house यानि इसने एक घर खरीदा Sir कभ खरीदा 1982 किसी काम का date नहीं कितने का सत्तर हजार का अच्छा सात लग चलो सात लग कुछ खर्चे इसने करा ही incurred improvement 99 में नौ लाग का sir ये किसी काम का नहीं its market value ये काम का है Sir market value Mr. X ने इस पर फर्दर incurred किया बाद में 2011 में cost of improvement जो use होगा 27, 27, 37, 75 इतना सारा पैसा लगा दिया नहीं ये तो बेचा है मैं ये तो कोई sales cost of improvement तभी को इतना कैसे लगा दिया और he invest UTI अब देखो मैं कह रहा हूँ कि चीजे tips पर होना चाहिए तब paper attempt करोगा अब इसने कहां से डाल दिया इसने UTI अब UTI में invest करने पर क्या होता है deduction मिलता है ATC में अब जिसको याद होगा वो तो फटा-फट catch कर लेगा अब जिसको याद नहीं है वो तो घूमता रहेगा वे इसको करा इसका कौन सा 54 की कौन से सीरीज में deduction मिलेगा 54 की बात ही नहीं कर रहा कहां का दे दिया और ATC long term capital gain पे minus नहीं होता है यह भी आपको याद रखने साथ के साथ समझ में आ रही है बात आपको है तो चलिए फटा फट निकालते हैं सर sales क्या है सर sales है यह वाला हमारा 27 27 27 27 मेरे हिसाब से सब बच्चों को question समझ में आ रहा हुआ जितना हमने provision किया है उसके हिसाब से minus selling expense था क्या कुछ नहीं था तो यही आ जाएगा हमारा net sale consideration minus cost of तो सर fair FMV लेंगे जो की आया था 73 2 करोड 32 32 23,200 सर माइनस करेंगे COI उसके parents ने भी किया था मतलब कि उसने इंडेक्स से पहले किया था वो तो नहीं होगा कितने थे 16 93 दिवाइ करा करा कब है सर इसने इसने करा है 2011 में तो सर ग्यारा बारा का जो है 29,400 सर यह आ जाएगा कितने 11,000,000 तो नहीं आएगा कैसी बात कर रहे है पताईए कितना आ रहे है देखिए 11,000,000 यह आ रहे है 11,000,000 33 क्या पूछा इसने हर क्लास में बोलता हूँ 15 तारीक तक कूर्स कतम होगा बच्चे फिर पूछते हैं कि कब होगा चलिए अब हमें निकालना है टेक्स लाइबलिटी तो सर टेक्स लाइबलिटी में क्यूंकि यह लॉंग ट्रम क्यापटल गेन है तो यहां पर काम नहीं है यहां पर काम नहीं है यहां पर कितने परसेंट सर यहाँ पर यह investment जो एक लाग का है इसे minus नहीं करेंगे नहीं तो मैं क्या करता अब total income मैं निकाल के बता दू इसको थोड़ा छोटा करके दिखा देते हैं इसको side कर देते हैं हलाकि होगा क्या आपका total income वैसे हम total income कैसे निकालते थे income from मैं capital gain ले लूँआ जो कि आपने बताए 11,33 और फिर हमारा आजाता था यह gross total income और फिर minus करते थे deduction हलाकि यहाँ पर ATC में है लेकिन allow नहीं है तो इसकी taxable income भी आ जाएगी tax liability sir tax liability में देखा जाए तो सीधा क्या लग जाएगा इस पर 20% का लगा देंगे तो tax liability कितने तो प्लस कर देंगे एजुकेशन सेज हायर एजुकेशन सेज जो कि कितने परसेंट है यह तो लगना है बताएए टोटल क्या आ गया टेक्सेबल जोड देजिए तो फाइव सिक्स यह पूरा सवाल हो गया सर इसमें note देना है क्या है बिलकुल note देना पड़ेगा कि ATC का deduction यहाँ पर available नहीं होता इसलिए हमने यहाँ पर minus नहीं करा और क्या note देना होगा और तो ऐसाच कोई note देने वाली चीज है नहीं 33923 बच्चे बोल रहे हैं यही है मेरा 339 मैंने तो टू थ्री निकाला है ठीक है सामने आपके सवाल देखो बहुत आसान था कर दो कि उसका बात करते हैं अभी सक्षम उसकी बात करते हैं मुझे पता है वह कर दो बच्चों का कहना है सर आंसर अलग आ रहा है मुझे पता है वह 20 परसंट नहीं है अभी मैं आपको 20 परसंट सिर्फ सिखा रहा हूं आगे खुश है यह तो सेम आ रहा है पहले यह देखो यह सेम आ रहा था नहीं आ रहा था यह सेम था अब बात करें पहले तीन लाग पे जीरो बाकी पे लग गया बीस परसंट और फिर लग गया आपका एजूकेशन से सर यह तो नॉर्मल स्लैव रेट पे आ गया आपका नॉर्मल तो अभी आपको जो मैंने बीस परसंट कराए ना वो बीस परसंट ठीक है कोई गलत नहीं है रूल क्या कहता है क्योंकि इसके स्पेशल वाले देखा नहीं है कहता है कि अगर आपका सिर्फ कैपिटल गेन ही इंकम है तो बेसिक एक्जम्शन की लिमिट को मैनेस करके बैलेंस पे 20 परसंट दीजिए मान लो इसका इंकम होता सेलरी चार लाग और फिर आता कैपिटल गेन तो कैपिटल बेन पे सीधा कितना लगता हमारा 20 परसंट और सेलरी पे लग जाता अप्टू 3,0,000 क्योंकि age 60 अब अब है और बाकी के उपर कितना लग जाता हमारा जैसे कि अप्टू बाकी का जो डिफरेंस आता है कितने परसंट आता है 5 परसंट आता है तो 5 परसंट आता है यानि सर बेसिक एक्जम्शन लिमिट की बात करें तो कोई भी वेक्ती हो अगर क्यापटल गेन ही इंकम है सरिफ तो बेसिक एक्जम्शन लिमिट को माइनस करने के बाद बैलेंस आ जाएगा अब बच्चे कह रहे हैं सर सोलीशन में आपने नहीं किया तो सोलीशन में मैंने सीधा डारेक्ट 20% ले लिया है क्योंकि आने वाले सवाल में 20% होंगे इसलिए मैंने आपको rate डिटर्माइन कर दिया वहाँ पे थोड़ा समझाना मुस्किल हो जाएगा अभी कि सर ये क्यों माइनस किया 20% कैसे आया तो इसलिए मैंने कहा कि सरिफ अभी आप 20% लेगे जैसे जैसे कोशन में बढ़ते जाएंगे उसको clarity देते जाएंगे यस last में हम बात करेंगा IP University के जो बच्चे हैं उनका हम बात में बात करते हैं अभी last में कैसे पढ़ना है नहीं पढ़ना है तीन लाख deduction दिया हुआ है clear हो गया होगा काफी बच्चे hand raise कर रहे थे जो सवाल था उसका मैंने जवाब दे दिया मैंने अभी क्यों किया ऐसा तो answer को देखके परिशान बिल्कुल भी ना हो हाँ अभी दिखाएंगे पहले इसको देख लेता है एक और question कर दो class over तो अभी तो चल नहीं दो अभी तो start ही किया है हमने question पड़ी आपके सामने है बहुत बड़ी है question आपके सामने हाला कि मैंने notes के अंदर tenure के अंदर एक systematic approach follow किया वो एक्जाम में follow करना है यहां पर मैं तोड़ तोड़ के इस सवाल को करूँगा ताकि आपको समझ में आ जाए हर point को अलग अलग लेके चलेगी कहता है sir as a resident है इंडिया का इसने purchase किया था 1000 unlisted equity share 153 का तो purchase हजार अनलिस्टिड शियर तो अनलिस्टिड शियर के अंदर indexation मिलेगा है नहीं मिलेगा मैंने कहाता शियर के ऊपर आपको indexation नहीं मिलता कौन से वाले शियर लिस्टिड वाले पर अगर अनलिस्टिड हुआ तो तो मिलेगा sir indexation बड़ी सीधी सी बात है और at the rate कब खरीदा sir 25-10-2003 में कहता है इसको खरीदने के बाद 2% का brokerage भी दिया यानि sir total इसकी cost जो आई न मेरे लिए वो आगए 153 से multiply करेंगे तो 153 यह आ गया इसके उपर मैंने brokerage दिया होगा और sir brokerage कितने percent दिया 2% that is हमारा 3060 रोपर है ना और total हमें कितने का पढ़िया होगा 31,00,000 पहले यहां तक देखे मैंने पूरा question पढ़ा नहीं है सिर्फ मैंने यहां तक को कर दिया है यह समझ में पहले बात, दीरे दीरे करेंगें क्योंकि इस question में काफी कुछ है कहता है के एक एक 2008 में एक एक 2008 में इसे बोनस मिला allotted 500 share by the company on the basis of share every two share held यानि कहने का मतलब है sir एक एक 2005 में company ने बोनस दिये और बोनस कितने दिये तो examiner ने बता दिया 500 कई बार तो examiner बताता है नहीं बोलता है कि हमने bonus दिये है कितने bonus बनेंगे आप निकाल लिए तो यहाँ पे 500 बता दिया और साथ का साथ यह भी बता दिया दो जिसके पास थे उसको एक दिये तो sir आपके पास basically 1000 थे तो 1000 आपके पास दो share थे तो एक तो divided by 2 करेंगे तो आपको 500 ही मिलने चाहिए तो examiner ने यह बता दिया आपको पहले सबसे पहले बताईए थोड़ा थोड़ा मैं बाते भी करता जाओंगा कि bonus share के अंदर cost of indexation sorry cost of acquisition कई बार मैंने बोला कि निल लेना है और कई बार मैंने बोला कि actual लेना है अगर 2001 से पहले है तब तो cost of acquisition लेंगे अगर 2001 के बाद है तो cost of acquisition नहीं लेंगे यही सिखा है हमने तो sir इसका मैं treatment अलग करूँगा बिल्कुल एक अलग से separate question मानके और इसका treatment में एक अलग से separate question मानके करूँगा 28-22,000 को given a right acquired thousand share sir 28-22,000 21 में इसे right issue मिला और बोला लो आप 1000 share ले लो अब इसने जितने खरीद लिये वो देखते हैं और इसे जो दिया गया वो दिया गया sir आपको सस्ते में देंगे हम 60 रुपे में आपको सस्ते में offer किया जा रहा है और 60 रुपे में कहता है he acquired 50% right इसने क्या करा right जितना भी था 1000 इसमें से 50% acquire कर लिया that is 500 and the right offer and sold balance of right sum बाकी का जो 50% इसका right था इसके पास लेने का इसको इसने बेच दिया कितने का 50,000 यानि right issue 500 वाले तो इसने खरीद लिये sir 60 के हिसाब से that is 30,000 का और बाकी का इसने 50,000 रुपे का बेच दिया तो जो ये वाला बेचा है इसके लिए cost of acquisition क्या होगा बताओ देखके register में जो right issue बेचा है उसने पने right जो बेच दिया उसके लिए cost of acquisition क्या होगा इसके लिए cost of acquisition होगा nil यही इसलिए मैंने वो चार्ट बनवाए था आपको याद हो तो मैंने सर देखिए अगर unlisted share हुआ नहीं यहाँ बताए था other shares के case में right issue हुआ तो renouncer अगर बेचता है तो उसके लिए क्या होता है हमारा cost of acquisition निल बना जाए चली आगे कहता है he sold all share 2022 में तो मुझे कोई बच्चा बताएगा इसके पास total share कितने हो गए 1000 पहले के थे 500 bonus मिले थे और 100 sorry 500 और लिए देखो 500 bonus वाले 1500 और ये भी 500 मैंने खरीदे थे that is 2000 ये right issue कम मिला था हमें ये मिला 2000 21 में और हमने सारे share कब बेच दिये 2000 कहता है के he sold all share 2022 में एक साल से कम ये एक साल से ज़्यादा लगा टाइम राइट इशू को compare करो 2021 में मिला है कब परवरी में और बेच दिये आपने कब जनवरी में और भी इस तो कमी है तो ये short term मानेंगे long term मानेंगे short term ये सारी बाते भी याद रखना होगा इस पर indexation मिलेगा नहीं मिलेगा short term पर तो indexation share इस वाले shares पर है indexation लेकिन short term पर नहीं है कहता है 460 रुपे में बेच दिया cost of inflation indexation आपको further given है और compute the capital gain and tax for assessment year 22 तेस assume the income from other source भी इसका 31 का है तो पहले मैं shares वाले का टुकडे कर लेता हूँ यानि सर इसका करने के लिए सारा का सारा share बेचा है इसने 460 में तो मैं इसको अलग बेचूँगा 460 का इसको अलग बेचूँगा 460 का इसको अलग बेचूँगा 460 का हर किसी को अलग-अलग करूँगा, तो कितने पार्ट में बाट दूँगा, एक, दो, इसके लिए तीन, और फ्री वाले के लिए चार, इसकी calculation में कितने हिस्से में करूँगा, चार में, पहले पार्ट में, सर, सेल, सर, सेल होगा यहाँ पर हजार, इंटू में चार सो, लैट इस कितने होगे, चार सो साथ, यहाँ, माइनस, कॉस्ट ऑफ एक्कुजेशन, सर, इसको कितने का खरीदा था, 156, 060, इंटू में, 317, डिवाइड़ भाई, खरीदा कप था, डेट भी लिखा है, 2002 और, सरी, तीन और चार, और सर, तीन चार का क्या है, पहले आप इसका बता दिजे क्या आता है, बताईए, 45, सर, यहाँ गया, long term capital के, कितने का, 50, 53, 8, अरे यह बहुत ज़्यादा हो गया है, तो, माइनेस करना है, यह तो, 6000, 6000, 1000, 1000, पहला केस मैंने कर दिया आपके लिए किसी को दिकत पर्स केस के लिए है सेकेंड केस इसी के नीचे कर लेते हैं अब बोनस के लिए तो बोनस वाला जो सेल हुआ है वो 500 शेयर बेचा तो भाई या 460 में है ना कितने आएंगे माइनस करेंगे और यह होगा देखें एक यह हिस्सा होगया अब राइट इशू को करना है राइट इशू में भी दो पार्ट करेंगे एक जो की राइट बेचा है उसके लिए और एक जो राइट इशू शेयर खरीदा था उसको भी उसने बेच दिया अगले पेच पर चलते हैं राइट इशू वाले को सर सेल सर पांसो शेयर और चार सो साथ तो दो लाग लेस कॉस्ट आफ एकुजिशन इंडेक्सिशन कर दे क्या नहीं करेंगे क्यों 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 कि शॉट ट्रम कितने का लिया था तीसरा केज चौथा पार्ट फिर से राइट इशू बेच देते सर सेल कितने का किया था राइट इशू सर इसके लिए कॉस्ट आफ एकुजिशन लोगे क्या तो ये कितने का हो गया इसने बोला taxable capital gain बताईए और total कितना tax लगेगा total income भी बताईए तो capital gain से तो income यह हो गया सब को जोड़ देंगे यानि अगर सर हमें इसका taxable income निकालना हो चलिए सर लॉंग्टरम capital gain पहले नॉर्मल शेयर से सर आपने बताई एक अतिस सो सेंतिस नहीं एक सट सो सेंतिस प्लस bonus वाले से भी हुआ bonus वालों से दो तीस टोटल हो गया यह 1 फिर 3 क्यों आएगा STCG right issue से right issue से six के बाद है right issue से sir right issue से पहले से दो लाक और जो उसने right बेचे हैं उससे sir 50 कितने आगे और income from other source सो सवाल में देखेंगे last में कहता है कि other source income एक 30 है 130 पहले यहां तक देखें किसी को कोई डाउट फिर total income जिसको हम gross total income भी कह देते हैं करिये प्लस छे लाक पहले यहां तक देखें किसी का कोई डाउट question का full format दिखा देना मैं समझा नहीं है क्या कह रहे हैं यह बच्चे 31 अटिस है मैंने 37 ले लिया अब बच्चे कुछ कुछ कह रहे हैं यह 38 है क्या अरे तो चिंता मत करो एक रुपए तो होगा है चलो मेरा main purpose था sir इस question में complication है देखो एक तरफ हमारा bonus को भी ध्यान देना एक तरफ right को भी देना है और right इस तरीकी के सवाल भी आने के chances ज़्यादा होता है shares वाले में तो shares वाले के अंदर आपको ध्यान रखना है short term का भी आपको ध्यान रखना है long term का भी ध्यान रखना पड़ा है तो यह पूरा question था जो कि हमने किया tax liability बोला है तो इसके अंदर 31 था ना income इसका tax liability निकाल के बता दू ना बता यहां पर समझा दू यहीं समझा देते हैं इसका tax liability सर देखो आपकी income यह बन रही थी total long term capital gain पे 20% ले लिया इन्होंने सीधा याद है long term कितना था 236 कहां था सर 236 दिखा दो आप 236 138 LTCG उस पे कितना लगेगा long term पे सीधा इसलिए पिछले वाले सवाल पे मैंने बोला भाईए आप 20% तो मानो तो इस पे सीधा कितना लग गया सर 20% समझ में आया आप बाकी short term पे ना हमारा basic exemption limit के साथ लगता है वैसे 15% होता है लेकिन basic exemption अब total income अगर इसमें से यह income अगर आप बाहर निकाल दो तो आपकी बचे यह income इस पे से ढ़ाई लाक रुपे आपका exempt और प्लस एक तीस तो एक तीस के उपर आपका लग गया 5% that is यह और आपका यह और सैस लग के यह answer आ गया करके बता दू हो जाएगा समझ में आजएगा सर मेरी बुक में question में value अलग है हाँ कोई बात नहीं वैल्यू अलग हो सकता है आप concept देखिए देखिए कुछ बच्चे कह रहें सर हमारी बुक में question value अलग है कोई बात नहीं है सामने मैंने question तो दिखाई दिया आप इसके इसाफ से समझिए और जिसके बुक में value अलग है अच्छी बात है आप दुबारा करके उसको अपने आपसाद चेक कर सकते है कोई दिक्कत सर अगर धाई लाख एक रुपए हो तो क्या टेक्स लगेगा बिल्कुल एक रुपए पे लगेगा लेकिन 87 यह बचा लेगा आपको वो जीरो कर देगा पांच लाख तक जीरो है कहने के लिए सर शौट ट्रम वाला टेक्स लाइबिलिटी बता दो चलो बता ही देते हैं कोई टेक्स लाइबिलिटी सर यहाँ पे दो तरीकी का इंकम है 6,16,138 इसके अंदर दो तरीके का इंकम है एक LTCG एक STCG और एक हमारा और है जो कि मैंने अलग-अलग कैटिगराइज कर रख है सर इसके उपर कहा गया कि 20% टेक्स लगेगा और नथिंग मैं हर बार यही कह रहा हूँ पिछले सवाल में कोई और इंकम नहीं था इसलिए Basic Exemption Limit मिल गया इसे इस वाले में तो हमारा अलग से इंकम है ना भले ही Short Term Capital Gain है तो अब इसे Basic Exemption Limit का फैदा नहीं मिलेगा इसका मतलब तर सर ढाई लाक का Basic Exemption मिलता है बलकि इसका देखा जाए इन दोनों इंकम को जोड़ दिया जाए तो ढाई लाक और प्लस एक तीस अगर दोनों को जोड़ दिया तो तीन लाक अस्ती अजार तो वैसे ही आ रहा है हाँ इन दोनों को इंकम को भी अगर हम जोड़ देते और बनता मान लो दो चालिस तो हम यहां से दस अजार माइनस करके बागी पे बीस परसंट लेते हैं यानि आपको गवर्मेंट कह रहा है कि आप धाई लाक रुपे अवेल कर लीज़े जैसे मरजी करना है यहां पे धाई लाक था आपको बेसिक एक्जम्शन खतम यहीं कर गया तो इसलिए आपका पहले हम इसके उपर टेक्स निकालेंगे तीन असी पर अलग और उस पर अलग तो अप्टू टू फिफ्टी निल बैलेंस बैलेंस बचा कितना टू फिफ्टी माइनस करोगे तो और एक तीस पे बनेगा at the rate 5% that is 5500 अब इसका निपट गया, अब भाई long term capital gain आ गया तो आपका LTCG पे सीधा कहता है 20% तो 2, 36 20% कितना आ रहा है बताओ calculate कर लो 4, 7 2, 2 सट टोटल कर लीजिए कितने आगे, 47, 5 52 53, 700 अब इसे फ्लस कर देंगे higher education says 4 पर तेशन, कितने हैं 22 2149 प्लस कर दीजिए 55,800 वही चीज, अब समझ में आया जिसको थोड़ा बहुत भी doubt तक clear हो गया, क्या है कहानी अधर सोर्स जूड़ी गया न, इसमें 31 तो जब मैंने यहां पर count किया है, 130, तो अधर सोर्स तो automatically आ गया था हमारा यही बाते आपको, यहां solution में कहा गया है, कि इस तरीके से हमने निकाला है, simple सी बात है, ठीक है? मैं और सवाल को अगर देखूँ, तो पांचवा सवाल, जो कि बड़ा simple है, तो मैं आपको तेरा question है, जिसमें से हमने honors के आज कितने question देख लिए? दो देखें, तीन देखें, तीन देख लिए आज, अच्छा एक वो भी किया था, HDB वाला न, तो तीन question देख लिए, वो एक तो हटाई दो, वो तो paper के अंदर था, तो हमने दो question देखें, तेरा, अभी बच गया इसके कितने, 11, तो ये 11 question home work में रहेगा, आपने try करना है, तो मैं इसका PDF या questions में upload कर दूँगा, तो 11 question आपका रहेगा home work में, जो honors के बच्चे उनको तो प्रोग्राम के बच्चे वो PDF का wait करेंगे, प्रोग्राम वाले सारे question almost हो चुके मेरे ख्यालने, almost, तो प्रोग्राम वाले, capital gain के perspective, देखो exam point of view से मैं कहता हूँ कि आपका syllabus हो गया, done, अब मैं capital gain का अलग से recording करूँगा, extra part के लिए 50C है, या फिर आपका slum sale है, या कुछ औ और छोटी-छोटी सी बाते हैं, जो मुझे लगता है कि आपको real life में पता होना चाहिए, अलग से मैं वीडियो बना दूँगा, तो मेरे इसाब से आप सभी को ये बाते समझ में आ गई होगी और clarity भी होगा, तो सर अगली class में क्या करेंगे, जो 13 question है, यानि अगली class कब है कल, कल वाली class में जो भी 13 question है, पहले तो हम इसका doubt लेंगे, तो सभी बच्चे, जितने बच्चे हैं, doubt लेके आएंगे अगली class में, यानि कल, पहले तो doubt लेंगे, doubt लेने के बाद कोई थोड़ा समय बचेगा, तो हम start करेंगे PGBP, chapter profit business gain, PGBP start करेंगे हम, कल, sir, मेरी book में, long term में, question में 10% text लिया है, पहले 10% हुआ करता था, अब revise हो गया है, shares पे, पहले हुआ करता था, तो पुराने book में update नहीं हुआ होगा, deduction की वीडियो, deduction वाले chapter में मिलेगी आपको, जिसको note करना है, note कर लीजिए, कुछ बच्चे कह रहे थे, अब कि कुछ बच्चे कुछ